आपको बहुत ही महत्पूर जानकाई देने वाले हैं आतिती शिक्षों के निमीतिकड़ को लेकर सिक्षक भरती को लेकर बहुत ही महत्पूर कबार है जिक्चक भर्ती में वह अन्वर्तियों में किस तरीके से घुटाला होता है और किस सब्वियारतियों की भर्ती होती इसके बारे हम पूरी उस्तार से जानकाई दी गई नेता प्रितिपक्छ गुलाब छंद कटारिया जी इन्ने खुलासा किया旅 कि सरकार किस तरीके से भरती करती है अब ब्यारतियों क Songs काहली पूरा खुलासा किया गया बाउन सबाले मैं मैं पूरी उस्तार्से कोई चिंता की बात नहीं जो डूबना है प्रदेश को तो डूबेगा मतलब दस वरस में चाहे मेरा सरकार रही हो चाहे आपकी रही हो किसी मैं स्वेम शिक्षामंत्यूं अपरादी होंगा कोई चिंता की बात नहीं लेकिन आप कम से कम इन दस सालों से इन जितनी कोचिंग संस्थाएं चल रही है इनकी जितनी परिक्षाएं हुई है उनके परिक्षा के रिजल्ट के साथ आप एकनुमी टीम लगा करके इनका पोस्ट माटम करें तब आप को इस समझ में आ जाके यह बिमारी कहां से चली है यह बिमारी इन विप के ट्रू चली है में और आप पेपर आूट करेंगे पेपर लगा पांत जाटलाग मैं यह कि दो करोडु पांचछ आखरोड़ दे सकता हूं कि है यह सारे के सारी जो पैसे देने वाले बड़े-बड़े दिग्धों लोग है लो कोईज दस क्रोड में पेपर ले जात तो यहां करो, तब तो जा करके इसको कोई रोक सकोगे, बाकी से केवल मन को संतुष्ट करने का काम करो, तो यह राजस्तान के उस गरीब बच्चे के साथ न्याय नहीं होगा, जो बड़ी मुश्खिल्च पढ़ता है, अपने गर में बुड़े माब आपको भूखे मारक भड बड़ता है, और उसके बाद परिक्षा के लिए जाता है, रोतावा घंड लोटता है, क्या दुख नहीं होता है, हम लोगों के मने में कोई रहम नहीं है, क्या आखिर रोज बच्चे का क्या होगा, जो अपनी बड़ी पीड़ा के साथ पढ़ रहा है, इन सारे पैसे वालो लोगों के पास में है, आपने सारी सरकारी नोक्रियों को बेज दिया, मैं बहुत कड़वासत बोल रहा हूँ, आज जो पिछले आठ साल में नोक्री में लगे ना, उन सब का भी पोश्ट मार्टम कराओ आपको लगेगा, आदा फटी मामना निकलेगा, कोई है नहीं, कोई सोचने वाला है इस पर, कि आखिर उसके दर्द को कौन जानेगा, जिस प्रकार से हमने परिक्षा के माध्यम से इन पैसे वाले लोगों को उतार करके सारे के सारे उन गरीबों की आसाओं के उपर पानी फेर दिया, रात और दिन पढ़ता है, पूग का प्यासा पढ़ता है गर बेच करके पढ़ता है, खेच बेच करके पढ़ता है, लेकिन जब उसका सेलेक्षन नहीं होता तो जेहर खा के मरता है, कोई स्पीडा को समझने के लिए तैयार नहीं है, और हम इस कानून को लाकर के दुनिया को बताना चाहरे हैं, कि हमने इतना बड़ा कानून कर दिय इस कानून से कुछ भी नहीं होगा, मैं आज आज आपको कहरा हूँ, यह जो आपने नए प्रावधान जोड़े हैं, मैं सोचता हूँ कि मुझे कुछ बोलने की इच्छा नहीं, मुझे बहुत दुख है इस बात का, क्या होगा है, किस तरह की गेंग पालनी है उन्हें, मैं उ सिक्षा संकुल पे है, जिन लोगों को ट्यूटी पे लगाया, इसको लगाने वाला दोशी कौन है, जिसके कारण से पेपर काट करके निकाल लिया, यह तो ठीक है, भागिया हमारा अच्छा था, कि सवाई मादोपुर की घटना खुट गी, और S.O.G. को उसमें हाथ में ल का बच्चा अपने घर लोटके जाता, क्या दुर्फा किया है, और इस कारण से केवल इसके लिए खुश मत हो जाओ, कि हमने कानून बहुत सक्त बना दिया, इतलिए अपरादी रुख जाएगा, नए, सिस्टम को बदलना होगा, यह परिक्षा का सिस्टम चेंज करना होग मैं सोचना हो कि क्या हम इतने अकल बंद बैठे हैं, क्या इस वह ब्यवस्ता को चेंज नहीं कर सकते हैं, क्या एक ही पेपर हार राजस्थान में 20 लाख बच्चों को दिया जाए, क्या इसका फूई ऑल्टरनेट नहीं हो सकता, इसका ऑल्टरनेट सोचना चाहिए कि हम परि पर भेजेंगे, और ये जितने भी प्राइवेट स्कॉलेजों में आपने सेंटर बना रखें, इनको बंद करो, इनको तुरंट बंद करिए एक ओर्डर से, जितने भी सरकारी विद्याले हैं, और सरकारी नोकर ही एक्जामिनर्ट बनेगा, और एक्जामिशन करेगा, तब अलग से कोट होगा, बहुत अच्छी बात है, प्रोविजन जो आपने डाले हैं, वो स्वागत करता हूँ, पर इन प्रोविजन को लागु तो आप और मैं करूँगा, कुन करेगा, जब हम ही ठीक नहीं हैं तो इन प्रोविजन क्या रोएंगे अंदर बैठे बैठे हैं, जब तक हमारा दिल और दिमाग शीख नहीं होगा ना, इस बिमारी का इलाज नहीं होगा, अमने शिक्षा के मंदिर को ब्रष्टाचार की भटी में जला कर खाक कर दिया, दुर्बाग गे हमारा, जहां से कोई आशा की किरन दिखती थी उस गरीब को, कि चलो मैं अपनी मैं से आगे बढ़ जाओंगा, लेकिन अब वो निराश्या में आ गया है, उसको लगा कि आप कोई रास्ता नहीं है, और इस कारण से मैं सूचता हूं कि आप जिस भावना से लाया, मैं आपकी भावना की इत्युत करता हूं, लेकिन केवला आपकी भावना इन वेमानों को नह जीवन कारावा सुरा क्या वेविचार रुप गया है, अपरादी को दंड मिल सकता है, अपराद बंद नहीं हो सकता है, अपराद बंद करने के लिए जो सिस्टम होते हैं उस सिस्टम में चलो, एक मात इस देश में ब्रष्टाचार की भट्टी में देश जल रहा था, केव एक तरह से प्रत्येक वेक्ति का खाता खुलवा कर देश के परदानमंती में सारा का सारा बैनिफिट उतका सीधा खाते में डाला, भाइमानों को चोट लगी नहीं लगी, उस तरप अपना दिमाग पचाओ, उस तरप अपना दिमाग लगाओ, किस बिमारी का इलाज कहा है और कैसे हो, इस बारे में चिंता करने की कोशिश करो मैं जिनको, मैं कई बार इदर सीकर और इदर गया तो मैं सोचता हूं कोचिंग संस्तान की बिल्डिंग देंगे ना तो टोपी गिर जा नीचे से क्या चीज़े यार, भगवान ने क्या लक्ष्मी वहीं बरसा ही है और जो बाकी संसा है उसका कारण ही है कि हमने अपनी दुकान को इतने कमजोर कर दी है कि जहां बच्चे अच्छी तर से शिक्षा ले करके हम जैसे गरीब पढ़ करके यहां आ गए अब वो रास्ते नहीं है और इस कारण से मेरी बहुत बिले प्रार्थना है इस बिमारी का इलाज से यह बच्चे को कानून से नहीं होगा कानून के लागा होगा और उसमें आपका रहे धन्यवाद थैंक्यू मानने मंत्री मोदे